Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग। सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है it ends with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो, उन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था वीडियो नंबर 23, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर 24 की और ये है बुक में चैप्टर नंबर 13। अब रायले ना उसको मैसेज करता है, पूछता है ना क्या तुम घर पे हो या अभी भी काम कर रही हो। अब जो लिली होती है ना वो कहती है काम कर रही हूँ, लगभग एक घंटा लगेगा और मेरा काम सारा फिनिश हो जाएगा। अब जो रायले होता है ना वो कहता है क्या मैं तुम्हें मिलने आ जाऊँ। अब जो लिली होती है ना वो कहती है तुम्हें पता है ऐसा बोलते हैं ना कि बहुत सारे लोग ना स्टूपिड क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन स्टूपिड क्वेश्चन जैसा कुछ नहीं होता। लेकिन वो गलत थे, जो तुमने मुझसे अभी पूछा ना वो सबसे बड़ा एक स्टूपिड क्वेश्चन था। अब जो रायले होता है ना वो उसको एक इमोजी बना के भेजता है। लगभग आधे घंटे बाद जो रायले होता है ना वो दरवाजे के बाहर खड़ा होता है दुकान के, और तो जो दुकान है ना वो लगभग तीन घंटे हो चुके हैं उसको बंद हुए, लेकिन जो लिली है ना वो अभी भी लगी पड़ी है कि भाई काम कैसे करना है, कैसे काम चलेगा, क्योंकि जो इसका पहला महीना था ना वो बहुत ज़्यादा ना मतलब एक्यूरेट नहीं था, क्योंकि कुछ दिन ना सेल्स बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती थी फूलों की, कुछ दिन बिक्री कम होती थी, तो इसलिए ना ये लोग अभी डिसाइड नहीं कर पाए थे कि कैसा था कैसा नहीं है। और तो लिली ने क्या करा था ना, Allysa को ना घर भेज दिया था, लेकिन जो ओवरऑल था ना उससे लिली काफ़ी खुश थी भाई जैसा बिजनेस चल रहा था इसका। और दूसरी चीज़ जिसके लिए लिली बहुत ज़्यादा खुश थी ना वो ये थी कि भाई जो रायले के साथ इसका रिलेशनशिप था ना वो भी अच्छा चल रहा था। अब जो लिली होती है ना वो भाग के जाती है, दरवाज़ा खोलती है और रायले को ना अंदर ले लेती है। और रायले ने ना आज ब्लू कलर का स्क्रब्स पहन रखा होता है, उसने अपने गले में ना स्टेथोस्कोप भी पहन रखा होता है जिससे वो दिल की धड़कन नापते हैं वो अपने गले में। और तो और वो ना जब वो काम से आता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, और हर बार ना जब लिली उसको देखती है तो उसको ना बहुत ज़्यादा मतलब एकदम प्यार वाली फीलिंग आती है, लेकिन वो कोशिश करती है ना कि भाई वो चीज़ वो अपने चेहरे पे ना आने दे। और वो क्या करती है ना उसको फटाक से एक किस देती है और वापस अपने ऑफिस के काम में लग जाती है और कहती है ना कि मुझे थोड़ा सा टाइम दो, मैं अपना काम फिनिश कर लूँ, उसके बाद फिर ना हम लोग रूम पे चलते हैं। अब जो रायले होता है ना वो उसको पीछे पीछे ऑफिस के ऑफिस में आ जाता है, दरवाज़ा बंद करता है और कहता है ना कि क्या तुम्हारे पास काउच भी आ गया। अब जो लिली होती है ना उसने कई हफ्ते लगाए होते हैं जो पूरा एकदम डिज़ाइन करने में इन सब चीज़ों को। उसने क्या करा था ना वो लैंप लेके आ गई थी कि भाई जो फोकस वाली लाइटें थी ना बड़ी बड़ी वो बहुत ज़्यादा बिजली का बिल भी लेंगी, तो वो छोटे छोटे लैंप ले आई जिससे ना हल्की हल्की रोशनी हुआ करती थी। और तो वो एक ना पौधा लेके आ गई परमानेंटली जो कि भाई वहीं पे रहेगा। ऐसा नहीं है ये गार्डन है, लेकिन ये चीज़ ना अच्छी लगेगी क्योंकि इस कमरे में ना इससे पहले बस हमेशा वेजिटेबल की क्रेट्स थी वही रखी रहती थी, तो उन्होंने सोचा कि यहाँ पे ना फूल पौधे रहेंगे तो थोड़ा माहौल भी अच्छा रहेगा। अब जो रायले है ना वो आता है सीधा काउच पे गिर जाता है मुँह के बल और ना कहता है ना तुम आराम से अपना काम कर लो, जब तक तुम अपना काम करोगे ना तब तक मैं थोड़ी देर सो लेता हूँ। अब जो लिली होती है ना वो कई बार बहुत ज़्यादा चिंता करती है कि रायले इतना काम कैसे करता है, और तो और वो इतना काम करने में लगा रहता है कि पूछो मत। अब जो लिली होती है ना वो सोचती है कि मैं, मैं भी बहुत सारा काम कर रही हूँ, बारह घंटे से ज़्यादा तो मुझे हो गए इस अपने इस ऑफिस में काम करते हुए, और तो और अभी भी घर जाने का कोई पता पता नहीं है। और जब बात आती है ना कि एम्बिशियस हो आप, तो वही आपको ना बिल्कुल भी टाइम दिखाई नहीं देता। अब वो क्या करती है ना अगले प-, पंद्रह मिनट तक फटाफट ऑर्डर जो फाइनलाइज करने होते हैं वो सब कुछ करके ना अपना लैपटॉप बंद करती है। और जब वो रायले को देखती है ना उसने ये सोचा होता है कि राइले सो रहा होगा, लेकिन जो राइले होता है ना वो जगा हुआ होता है और ना उसको देख रहा होता है लिली को। और लगभग पिछले पंद्रह बीस मिनट से ना जो राइले था वो लिली को ही देख रहा था। अब ये देखने के बाद ना लिली के चेहरे पे स्माइल आ जाती है और वो ना थोड़ा सा शर्माने भी लगती है। अब वो क्या करती है ना, चेयर से उठ के खड़ी हो जाती है। अब जो राइले होता है ना वो कहता है लिली मैं ना तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद करने लगा हूँ। अब जब राइले ये कहता है ना, जो लिली है वो हल्के हल्के चल के ना काउच के पास आ रही होती है। जो राइले होता है ना वो उठ के बैठ जाता है और लिली को ना अपनी जांघों पे बिठा लेता है। और जो लिली है ना वो कहती है कि बहुत सारा, ये तो ऐसा लग रहा है ना कि जैसे तुम मुझे कोई कॉम्प्लीमेंट नहीं दे रहे हो। अब जो राइले होता है ना वो कहता है वो इसीलिए क्योंकि मुझे खुद भी नहीं पता कि कितना सारा। अब वो क्या करता है ना, लिली को अपनी जांघों पे बिठा लेता है और एक हाथ ना उसकी कमर पे रखता है और कहता है ना ये मेरा पहला रिलेशनशिप है, मुझे नहीं पता ये मैं कैसे कहूँ कि मैं तुम्हें कितना पसंद करता हूँ, लेकिन मैं ना तुम्हें बिल्कुल भी डराना नहीं चाहता। अब जो लिली होती है ना वो हंसने लगती है, कहती है ना कि ऐसा तो कभी भी हो सकता है और जो तुम्हारा काम है ना वो तो ठीक ही है। अब जो राइले होता है ना वो अपना हाथ उसकी पीठ पे सहलाता है और कहता है ना क्या तुम्हें परेशानी होती है अगर मैं ज़्यादा काम करता हूँ तो। अब जो लिली होती है ना अपना सर हिलाती है, कहती है नहीं मैं कभी कभी चिंता करती हूँ क्योंकि ना तुम अपने आप को बहुत ज़्यादा काम में लगा देते हो, लेकिन मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम अपनी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा पैशनेट हो तो भाई अपने काम में लगना बनता है। और तो और मुझे ना एक्चुअली जो तुम इतने एम्बिशियस हो ना, ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है और ये एक तरीके से ना बड़ी सेक्सी सी बात है तुम में, और ये चीज़ ना मेरी फेवरेट भी है तुम में। राइले होता है ना वो कहता है तुम्हें पता है मुझे ना सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पसंद है तुम में। अब जो लिली होती है ना वो कहती है मुझे पता है इसका जवाब, मेरा मुँह। अब जो राइले होता है ना वो अपना सर आराम से पीछे काउच पर टिकाता है, कहता है हाँ वो तो है, लेकिन तुम्हें पता है दूसरी सबसे ज़्यादा चीज़ कौन सी है जो मुझे बहुत पसंद है। अब जो लिली होती है ना अपना सर हिला के मना करती है कि नहीं मुझे नहीं पता। अब जो राइले होता है ना वो कहता है कि तुम मुझ पर ना बिल्कुल भी प्रेशर नहीं डालती हो, वो भी उन काम के लिए जो मैं कर भी नहीं पाता हूँ, और तुमने मुझे वैसे एक्सेप्ट करा है जैसे मैं हूँ। अब जो लिली होती है ना वो स्माइल करती है और कहती है ना कि वैसे यार देखो जब तुमसे मैं पहली बार मिली थी ना और जैसे तुम अब हो तो उसमें फ़र्क तो है, और तो और अब तुम ना एंटी गर्लफ्रेंड नहीं रहे हो बिल्कुल भी। अब जो राइले होता है ना वो कहता है क्योंकि ना तुमने चीज़ों को बहुत ज़्यादा आसान कर दिया, और ये कहने के बाद ना वो अपना हाथ लिली की शर्ट में डाल देता है पीछे से और कहता है ना कि जब मैं तुम्हारे साथ होता हूँ ना तो चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान होती हैं, और तो और मुझे ना जो अपने करियर था मैं हमेशा अपने करियर पे फोकस करना चाहता था, लेकिन जब से तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो ना मेरा करियर के बारे में मैं दस गुना ज़्यादा अच्छे से सोच पाता हूँ, और जब मैं तुम्हारे साथ होता हूँ ना तो मुझे ऐसा फील होता है कि भाई मुझे मेरा केक मिलने वाला है और मैं उसको खाने भी वाला हूँ। अब ये कहने के बाद जो राइले होता है ना वो अपने दोनों हाथ लिली के शर्ट में डाल देता है। एक हाथ से ना वो लिली के हिप्स को छू रहा होता है और दूसरे से ना लिली की जो बैक होती है उसको टच कर रहा होता है, और देखते देखते ना वो उसको किस करने लगता है। और जो लिली होती है ना वो उसके कान में हल्के से कहती है ना क्या ये सबसे अच्छा केक है जो तुमने चखा है आज तक। ये कहने के बाद जो राइले का हाथ होता है ना वो लिली की ब्रा खोल देता है बहुत जल्दी से, और तो बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती उसको ब्रा खोलने में, और कहता है ना ये तो बात पक्की है, लेकिन ना मैं दोबारा से टेस्ट करना चाहूँगा ताकि चीज़ों को मैं कंफर्म कर सकूँ। और ये कहने के बाद वो फटाफट ना जो लिली की शर्ट होती है और ब्रा होती है वो फटाफट उतार देता है, और तो और लिली को ना तुरंत लिटा देता है। अब जो लिली होती है ना वो कोशिश करती है कि भाई अपनी जीन्स खोल ले, लेकिन वह उसको बिल्कुल भी मौका नहीं देता जीन्स खोलने का। वो क्या करता है ना जो अपना स्टेथोस्कोप होता है डॉक्टर वाला वो ना अपने कान में लगाता है और ना लिली के ना दिल पे रख देता है कि भाई आवाज़ कैसी आ रही है।
अब जो रायले होता है ना वो कहता है यार तुम्हारा दिल इतना काम कैसे करता है लिली। अब जो लिली होती है ना वो बहुत भोले बन के जवाब देती है, वो कहती है ना इसका ताल्लुकात तुमसे है डॉक्टर किनकैड। अब जो रायले होता है ना वो अपना स्टेथोस्कोप लिली के दिल से हटाता है और लिली को ना काउच पे लिटाल देता है, उसकी टांगें खोलता है और दोबारा से ना जो अपना स्टेथोस्कोप होता है वो लिली के सीने पे लगाता है और ना दूसरे हाथ से वो कंटिन्यू करता है कि भाई लिली की जो दिल हार्ट बीट्स है ना वो सुन पाए। फिर रायले कहता है ना मैं अभी नोटिस कर पा रहा हूँ ये अभी ना 90 बीट्स पर मिनट चल रहा है तुम्हारा। अब जो लिली होती है कहती है ये अच्छा है या बुरा है। अब वो क्या करता है ना हल्का सा झुक के ना लिली के ऊपर गिर जाता है और कहता है ना मैं तब खुश होऊंगा ना जब ये 140 पहुंच जाएगा। और जो लिली है वो मन में सोचती है यार 140, और मैं भी तभी सेटिस्फाइड फील करूँगी जब ये 140 होगा। और ये कहते ही ना जो रायले का मुंह होता है वो लिली के चेस्ट में घुस जाता है और ना उसके बूब्स को बहुत पैशनेटली किस करने लगता है। और लिली ना अपनी आंखें बंद कर लेती है और वो पूरा ना अच्छे से बूब्स को छू रहा होता है। और बार बार ना वो क्या करता है जो स्टेथोस्कोप होता है ना लिली के सीने पे लगाता है और कहता है ना कि अब 100 हो चुका है। और जो स्टेथोस्कोप होता है ना वापस हटा के ना फटाफट जो लिली की पैंट होती है ना वो खोलने लगता है। और एक बार जब लिली की पैंट खुल जाती है ना, पैंट उतार के फेंकता है, लिली को ना उल्टा कर देता है डॉगी स्टाइल में। और रायले कहता है ना कि अपने घुटनों पे आ जाओ। अब जो लिली होती है ना वो कुछ भी नहीं बोलती, जैसा वो कह रहा होता है ना बस वो वैसा कर देती है। वो अपने आप को इवन एडजस्ट भी नहीं कर पाती। इतने में क्या होता है जो उसका स्टेथोस्कोप होता है ना वो दोबारा से उसके सीने पे लगा देता है और अपना हाथ होता है ना उसकी कमर पे अच्छे से फंसा लेता है। और ना अभी भी उसकी हार्ट बीट सुन रहा होता है कि कितनी हार्ट बीट हो गई अभी भी। और एक हाथ ना उसका उसके दिल पे होता है हार्ट बीट पे, और दूसरा हाथ ना उसकी कमर पे होता है। और फिर वो ना पीछे से उसका डॉगी स्टाइल में सेक्स करना शुरू करता है। अब जो लिली है ना जैसा रायले कह रहा होता है वो वैसी कर रही होती है और तो और वो ना अपने आप को एडजस्ट भी नहीं कर पाती। इतने में क्या होता है जो रायले का स्टेथोस्कोप होता है ना वो दोबारा से उसके सीने पे लगा देता है और इस बार ना वो दूसरा हाथ लिली के ना बिल्कुल कमर में अच्छे से फंसा लेता है और अभी भी ना वो उसकी हार्ट बीट सुनना होता है कि भाई कितनी तेज़ हो गई। और जो दूसरा हाथ होता है ना वो उसके टांगों के बीच में ना उसकी पैंटीज़ को छू रहा होता है और पहले पैंटीज़ को छूता है उसके बाद ना फिर उसकी पुसी में डाल देता है। अब जो लिली होती है ना उसने दोनों हाथ से ना काउच को पकड़ रखा होता है, कोशिश करती है ना कि कम से कम आवाज़ निकाले वो। अब जो रायले होता है ना वो कहता है अब 110 हो चुका है, अब अभी ना मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ। अब रायले क्या करता है ना जो लिली के हिप्स हैं वो उनको उठा देता है, जो अपना उसने स्क्रब पहन रखा होता है ना वो हटा देता है। और ना क्या करता है जो लिली की पैंटी होती है ना वो उसको उतार देता है और ना एकदम पीछे से फिर डॉगी स्टाइल में करना शुरू कर देता है। अब जैसे ही ना रायले उसको डॉगी स्टाइल में 2-3 बार स्ट्रोक्स देता है, जो लिली है ना उसकी तो बिल्कुल हवा ख़राब हो जाती है। और तो फिर ना वो बीच में रुक जाता है और कहता है ना लिली थोड़ा ना डिसअपॉइंटमेंट से बोलता है, कहता है यार अभी भी ना 120 ही हुआ और ये वहाँ नहीं है जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ। अब जो रायले का स्टेथोस्कोप होता है ना वो हटाता है और फटाफट ना उसकी कमर को अच्छे से पकड़ के ना एकदम प्रॉपर डॉगी स्टाइल में करना शुरू करता है। और तो जो अब लिली होती है ना वो बिल्कुल उसकी रिदम से रिदम नहीं मिला पा रही होती और तो लिली के पैरों में इतनी भी हिम्मत नहीं होती ना कि वो अच्छे से कर भी पाए। और जो रायले होता है ना वो एक हाथ से तो लगा हुआ होता है, उसको पकड़ रखा होता है, दूसरे हाथ से ना उसको अच्छे से कर रहा होता है डॉगी स्टाइल में। अब बीच में ना एक वक्त ऐसा भी आता है जो लिली है ना उसके पैर लड़खड़ाने लगते हैं, लेकिन भाई जो रायले है ना वो तो आज फुल मूड में था तो वो लगा पड़ा रहता है। अब कुछ देर बाद ना रायले फिर से अपना स्टेथोस्कोप उठाता है और ना लिली की हार्ट बीट चेक करता है आगे से। अब जो लिली होती है ना वो थोड़ा सा मतलब आवाज़ निकालने वाली होती है कि भाई दर्द हो रहा है या कुछ भी।
अब जो रायले होता है ना उसके पास आता है, उसके कान के पास कहता है कोई आवाज़ मत निकालो। अब लिली कहती है ना कि भाई मुझे अगले तीस सेकंड का कोई भी आइडिया नहीं है कि मैंने अपने आप को कैसे बिना आवाज़ के रोका हो। उसका एक हाथ तो मेरी कमर पे था और दूसरा हाथ ना स्टेथोस्कोप पे था, और अगले तीस मिनट ना जो भी उसने करा मेरी टांगों के बीच वो तो एक जादू था। लिली ना कोशिश करती है कि जैसे वो आगे पीछे कर रहा है ना वैसे वो भी थोड़ा मूव करे, लेकिन भैया वो तो बिल्कुल एकदम रॉक सॉलिड था और तो वो ना उसकी बीट्स को मैच नहीं कर पाती। जो लिली की टांगें थी ना वो कपकपाने लगती है। तो लिली ना वो अपनी पूरे शरीर की ताकत लगा देती है कि वो वैसी उसी पोजीशन में डॉगी स्टाइल पोजीशन में रहे, और ना बिल्कुल भी हिम्मत से ना उसका नाम भी नहीं चीख पा रही थी, वो नाम भी ना बोले क्योंकि उसने मना करता है कि आवाज़ मत निकालना। और जो लिली है ना वो अभी भी शेक कर रही होती है, वो एक हाथ से ना क्या करता है अभी भी उसके हार्ट बीट चेक कर रहा होता है, और अब कहता है ना कि अब तो वन फिफ्टी हो गया, और ये कहने के बाद ना वो थोड़ा सेटिस्फाइड फील करता है। अब ये कहने के बाद ना जो रायले होता है वो उसको डॉगी स्टाइल से पोजीशन में हटा के ना नॉर्मली लिटाल देता है और उसको ना बहुत पैशनेटली किस करने लगता है, और उसके बाद ना वो मिशनरी पोजीशन में दोबारा से उसके साथ सेक्स करना शुरू कर देता है। और जो लिली की बॉडी होती है ना वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई होती है, उसकी इतनी हिम्मत भी नहीं होती ना कि वो हिले, उसकी ना अभी भी आंखें बंद हो रही होती हैं, वो देख भी नहीं पा रही होती कि भाई क्या कर रहा है। और कुछ समय तक ना वो उसको स्ट्रोक्स देता रहता है और ना उसके पास में उसके मुंह के पास में आके ना चिल्ला रहा होता है हल्के हल्के, और फाइनली ना जब उसका हो जाता है तो फिर वो ना हिलना बंद कर देता है और ना लिली की गर्दन पे आके ना जो उसका टैटू होता है कॉलर बोन पे उसको किस कर, और फाइनली ना फिर वो रेस्ट करता है लिली की गर्दन पे आराम से, थोड़ा शांत हो जाता है। और रायले कहता है ना कि कभी मैंने तुम्हें मेंशन करा कि आज रात के बाद से मैं तुम्हें कितना पसंद करता हूँ। अब जो लिली होती है ना वो हंसने लगती है, कहती है एक बार या दो बार। अब जो रायले होता है ना वो कहता है तीन बार, और मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ यार लिली, बहुत ज़्यादा, सब कुछ तुम्हारे बारे में मुझे बहुत पसंद है, तुम्हारे अंदर, तुम्हारे बाहर, तुम्हारे पास, और मुझे ना सब कुछ बहुत पसंद है। अब जो लिली है ना वो स्माइल करती है क्योंकि उसको फील हो रहे थे वो वर्ड जैसा वो कह रहा था, और तो कहीं ना कहीं लिली के दिल के अंदर भी ना वो चीज़ फील हो रही थी कि भाई वो भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद करती है। अब जो लिली है ना वो अपना मुंह खोलती है कि बताने के लिए कि भाई मैं भी तुम्हें पसंद करती हूँ, लेकिन जो लिली की आवाज़ होती है ना इतने में कट जाती है क्योंकि जो रायले का फ़ोन होता है ना वो बजने लगता है। अब जो रायले है ना वो लिली के बगल से उठ के ना फ़ोन के पास जाता है। जब वो फ़ोन उठा के देखता है ना तो हंसने लगता है क्योंकि जो कॉलर आईडी पढ़ के ना उसको पता चल चुका था कि किसका फ़ोन आ रहा है। अब जो रायले है ना वो कहता है मेरी मम्मी का फ़ोन आ रहा है, और फिर ना थोड़ा पास में आता है ना लिली के घुटने पे किस करता है और दोबारा से ना काउच पे बैठ जाता है और फिर फ़ोन ना साइड में रख देता है, उठ के ना जाने लगता है जहाँ लिली की डेस्क होती है, ताकि ना कुछ जो टिश्यूज़ हैं उससे थोड़ा साफ वाफ कर सके। और लिली को ना ये चीज़ बड़ी ऑकवर्ड लगती है कि यार पहले सेक्स करो उसके बाद साफ़ सफाई भी करो। और तो ना लिली को ज़्यादा ऑकवर्ड फील कभी नहीं हुआ कि भाई उसकी मम्मी इस वक्त पे कॉल कर रही है। अब जब एक बार ना ये दोनों कपड़े पहन वहन लेते हैं उसके बाद ना ये लोग बैठे होते हैं काउच पे। अब जो लिली होती है ना वो अपना सर उसके सीने पे रखती है। अब लगभग ना रात के दस से ज़्यादा बज चुके हैं और जो लिली है ना वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील कर रही है। वो रायले को बोलती है ना कि हम लोग रात को यहीं पे सो जाते हैं।
अब जो रायले का फ़ोन होता है ना उसमें दोबारा से आवाज़ आती है। अब भाई दो बार आवाज़ हुई होती है ना तो इसका मतलब किसी ने वॉइस मेल छोड़ा है। अब जो लिली है ना वो मन में सोचती है कि यार रायले अपनी मम्मी से कैसे बात करता होगा, क्योंकि Allysa ने बताया था कि वो तो भाई अपने मम्मी पापा से डेली बात करती है और उसने ना कभी भी रायले को नहीं देखा था अपने मम्मी पापा से बात करते हुए। अब जो लिली है ना वो पूछती है क्या तुम अपने मम्मी पापा से बात करते हो? अब जो रायले है ना वो कहता है हाँ मैं करता हूँ, वो लोग अच्छे हैं यार, और तो और ना मेरी उनसे एक बार लड़ाई हो गई थी जब मैं टीनेज में था, उसके बाद हम लोगों ने चीज़ें सॉर्ट आउट कर ली, अब मैं ना अपनी मम्मी से डेली बात करता हूँ। अब जो लिली है ना वो अपने हाथ फोल्ड करके ना अपनी चेस्ट पे रख लेती है और उसको ना रायले को देख रही होती है। अब जो रायले होता है वो कहता है क्या तुम्हें यकीन नहीं आ रहा? अब जो लिली है ना वो कहती है तुम मुझे अपनी मम्मी के बारे में और बताओ ना, क्योंकि Allysa ने मुझे बताया था कि तुम्हारी मम्मी है ना वो इंग्लैंड शिफ्ट हो गई है कुछ सालों पहले, और तो और वो ना कुछ महीने पहले ऑस्ट्रेलिया भी गई थी वैकेशन के लिए। अब उस बात को ना एक महीना हो चुका है। अब जो रायले है ना वो हंसने लगता है, कहता है मेरी मम्मी, वेल जो मेरी मम्मी है ना वो बहुत ज़्यादा ओवर बियरिंग है, काफ़ी जजमेंटल है वो, और स्पेशली खासकर उन लोगों के लिए जिनको वो बहुत ज़्यादा प्यार करती है। उन्होंने ना एक भी चर्च की सेवा मिस नहीं करी। और तो और मैंने हमेशा अपनी मम्मी को ना जब भी वो पापा को बुलाती थी तो यही कहते हुए सुना था कि डॉक्टर किनकैड। अब लिली ने ना उसको वार्निंग दी थी कि भाई हंसना नहीं है, लेकिन वो तब भी अपनी मम्मी की बात करते हुए ना हंस रहा होता है। अब जो लिली होती है वो कहती है तुम्हारे पापा भी डॉक्टर थे? अब जो रायले होता है ना वो कहता है हाँ वो एक साइकेट्रिस्ट थे, और तो और वो ना आराम से एक नॉर्मल लाइफ जीना चाहते थे स्मार्ट मैन की तरह। अब जो लिली होती है ना वो कहती है क्या कभी उन लोगों ने बॉस्टन विजिट करा? अब जो रायले होता है वो कहता है नहीं कभी तो नहीं, क्योंकि जो मेरी मम्मी है ना उनको फ्लाई करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए वो ना क्या करा वो इंग्लैंड में शिफ्ट हो गई। तो अब लोग हम लोग ना इंग्लैंड जाते हैं, साल में एक दो बार जाते हैं, और तो ना मेरी मम्मी तुमसे मिलना चाहती है, तो जब हम लोग अगली बार जाएंगे ना तो हम तुम्हें भी लेके चलेंगे। अब जो लिली होती है कहती है कि तुमने अपनी मम्मी को मेरे बारे में बता दिया? अब जो रायले होता है कहता है ऑफकोर्स यार, और तो ये ना बहुत अच्छी चीज़ थी, तुम्हें पता है वो ना मेरे को हर दिन कॉल करती है और पूछती है ना कि मैंने कुछ गड़बड़ी तो नहीं कर दी ना तुम्हारे साथ। अब जो लिली होती है ना वो हंसने लगती है। अब जो रायले होता है कहता है क्या तुम्हें लग रहा है मैं मजाक कर रहा हूँ, रुको मैं तुम्हें अभी दिखाता हूँ जो उन्होंने वॉइस मेल छोड़ा है और तुम्हारे बारे में ना उन्होंने ज़रूर कुछ बोला होगा। वो फटाफट अपना फ़ोन खोलता है ना, वॉइस मेल खोलता है और वॉइस मेल सुनाने लगता है लिली को। और जो वॉइस मेल होता है ना उसमें होता है कि हे स्वीट हार्ट, तुम्हारी मम्मी और तुमसे ना कल से बात नहीं हुई है, मैं तुम्हें मिस कर रही हूँ, मेरा ना एक हक देना लिली को भी, और तुम अभी भी उसके साथ हो ना। Allysa मुझे बता रही थी कि तुम हमेशा उसी की बात करते रहते हो, तुम्हारी वो अभी भी गर्लफ्रेंड है ना, चलो ठीक है, जो ग्रेचेंस थे ना वो आ चुके हैं, हम लोग चाय पियेंगे, लव you किस यू. अब जो लिली है ना वो हंसने लगती है और अपना जो मुंह होता है ना वो रायले के सीने पे रख देती है और कहती है ना कि हमें तो अभी कुछ ही महीने हुए यहाँ डेट करते हुए, तुम इतना बात करते हो मेरे बारे में। अब जो रायले होता है ना उसका चेहरा उठाता है, उसको किस करता है और कहता है ना बहुत ज़्यादा लिली, बहुत ज़्यादा। अब जो लिली होती है ना वो स्माइल करती है और कहती है ना मैं बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं कर सकती तुम्हारी मम्मी से मिलने का, और तो और उन्होंने ना एक इतनी अच्छी बेटी Allysa दी है, उसके बाद तुम हो, ये तो बहुत इंप्रेसिव है यार। अब जो रायले होता है ना उसको हक कर लेता है ना, उसके माथे पे किस करता है। और फिर जो लिली होती है ना उससे पूछती है कि तुम्हारे भाई का नाम क्या था।
अब भैया जब ये लिली ने सवाल पूछा होता है ना तो उसको पता चल चुका था जो रायले है ना उसका थोड़ा सा रिएक्शन बदल गया और वो ना रिग्रेट भी करती है यार कि मैंने किससे क्या पूछ लिया ये सवाल, लेकिन अब मुंह से निकली बात और पेट से निकली औलाद वापस तो जा नहीं सकती, तो क्या करे। अब जो रायले होता है ना वो कहता है इमर्सन। अब जब रायले ने ना अपने भाई का नाम बोला होता है तो कहीं ना कहीं ना उसकी आवाज़ भी बड़ी अजीब सी हो गई होती है। अब जो लिली होती है ना वो भैया इस बात को आगे नहीं खींचना चाहती, वो क्या करती है ना फटाफट रायले को दोबारा से किस करना शुरू कर देती है। और लिली को पता होता है कि भैया अगर वो किस करेगी ना तो फिर से दोबारा से सेक्स होना शुरू हो जाएगा। लगभग कुछ ही मिनट लगते हैं और ये लोग दोबारा से ना फिर से सेम सेक्स करना शुरू कर देते हैं और इस बार ना उन्होंने प्रॉपर लव मेकिंग की होती है। तो ये था इस वीडियो में एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.